Hi everyone, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ मैगी की रेसिपी। ये तो बड़ा ही इजी है और आप लोग सोचेंगे अरे यार मैगी की रेसिपी, हाँ बिल्कुल सही सो, सोचा आपने। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ मैगी की रेसिपी, जो कि दो तरह से मैगी बनाना बताऊँगी मैं आज आपको। किस तरह से आप जब आपके पास टाइम ज़्यादा हो तो आप मैगी बनाइए और बहुत ही शॉर्ट टाइम हो और आपका बच्चा बिल्कुल नहीं रुक रहा है मतलब मैगी खाने के लिए, तो आप कैसे बना सकते हैं, ठीक है, जिसमें दोनों ही टेस्टी और बहुत ही टेस्टी बनेगी सीरियसली। लेकिन दो रेसिपीज़ आज मैं शेयर कर रही हूँ आपके साथ और आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए, काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो है और आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। तो चलिए हम वीडियो शुरू कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने जो मैगी ली है वो चार मैगी ली है, जो कि छोटे वाले पैकेट हैं चार, और उसके साथ जो पाउच आते हैं वो पाउच यहाँ पर चार रखे हुए हैं, ठीक है। उसके साथ में मैंने जो इंग्रेडिएंट्स ऑलरेडी कट करके रखे हैं वो चारों मैगी के हैं, तो मैं दो मैगी अलग रेसिपी से और दो मैगी अलग रेसिपी से बनाने वाली हूँ। तो ये हम इस पूरे इंग्रेडिएंट्स को हाफ हाफ करके दोनों में डालेंगे। तो यहाँ अनियन मैंने कट कर लिया है, एक अनियन लिया है बड़ा उसे कट कर लिया है, एक टमाटर लिया है उसे भी काट लिया है, और एक हरी मिर्च ली है उसे भी कट कर ली है। ये इंग्रेडिएंट्स हम यूज़ करेंगे। और पैन रख दिया है मैंने गर्म होने के लिए और गर्म हो चुका है। अब मैं इसमें ऑयल ऐड कर रही हूँ। ऑयल मैंने छोटा जो चम्मच होता है सब्ज़ी बनाने वाला, वो मतलब आधा चम्मच, आधे से भी कम मैंने ऑयल डाला है, ठीक है। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाएगा देन उसके बाद में हम इसके अंदर आगे के इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। ये काफ़ी काफ़ी टेस्टी बनती है और बहुत ही अच्छी बनती है, तो आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करिएगा। तो अभी आप देख सकते हैं ऑयल गर्म होते ही मैंने इसमें राई डाल दी है। थोड़ी सी चुटकी डालनी है हमें, बहुत ज़्यादा नहीं, क्योंकि हमारी दो मैगी है तो उसके अकॉर्डिंग ही हमें डालनी है। तो यहाँ पर मैंने राई डाली है और ये थोड़ा सा मतलब चट-चट करने लग जाए देन उसके बाद में हम इसमें अनियन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने अनियन डाल दिए हैं और मैंने जितने अनियन कट करे हैं उसमें से हाफ इसमें डाल दिए हैं। तो इसे फ्राई होने देंगे हम और फ्राई होने के लिए हमें कम से कम एक से दो मिनट लग जाएगा। इस मैगी को बनाने का थोड़ा सा प्रोसेस ज़्यादा है, मतलब ये आपकी जो मैगी है ना वो पाँच से सात मिनट में बन के तैयार होती है। मतलब सात मिनट तो इजीली लग जाएंगे इस मैगी में, क्योंकि हम इसे फ्राई करके बना रहे हैं। तो इसमें साथ ही साथ आप देख सकते हैं मैंने हरी मिर्च भी डाल दी आपसे बातें करते करते। तो ये हरी मिर्च है, इसको भी मैंने आधी डाल दी है इसमें। अब हम इन इंग्रेडिएंट्स को थोड़ा सा फ्राई कर लेंगे, यानी कि एक मिनट के लिए हम फ्राई कर लेंगे।
और ये कुछ कुछ फ्राई हो गए हैं, ये देखिए आप देख सकते हैं एकदम फ्राई हो गए अब तो। तो अब मैं इसमें ऊपर से जो स्पाइसेस होते हैं वो डाल रही हूँ, जो मैंने हल्दी और हरी मिर्च दोनों ही एक एक चुटकी डाली है। आप अगर स्पाइसी अपने लिए बना रहे हैं मैगी और स्पाइसी खाना चाहते हैं तो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल दीजिएगा। और मैंने, मैं ये मैगी अपने लिए ही बना रही हूँ, इसलिए मैंने ऊपर से थोड़े से मसाले ऐड किए हैं। और अब मैं इसमें टमाटर डाल रही हूँ, जो कि मैंने आप देख सकते हैं आधा टमाटर भी इसमें डाल लिया है। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे, मतलब आधे मिनट मान लीजिए आप, आधा मिनट इसको लगेगा फ्राई होने में। तो ये फ्राई हो गया है, ये देखिए आधा मिनट में, और काफ़ी अच्छा मतलब लगा है। और अब मैं इसमें पानी ऐड कर रही हूँ, ठीक है। तो ये पानी मैंने इसमें डाल दिया और पानी आप उतना डालिए जितनी देर, मतलब जितनी आपकी मैगी को गलने में टाइम लगता है, बस उतना पानी हम इसमें ऐड करेंगे। तो मैंने इसमें आधा, मतलब एक कप मान लीजिए आप, एक कप पानी डाल दिया है। और पानी जैसे ही बॉइल्ड हो जाता है then उसके बाद में हम ये जो पाउच है मैगी के साथ जो आते हैं, ये दोनों पाउच ओपन कर लिए हैं मैंने और दोनों ही पाउच में इसमें डाल दूँगी। क्योंकि ये दो दो मैगी की रेसिपी बता रही हूँ ना मैं आपको, दो मैगी के लिए, तो मैंने दो पाउच इसमें ओपन करके और इसमें डाल दिए हैं। और जो पहले मैंने मसाला डाला था वो भी डाला है because मुझे थोड़ा सा स्पाइसी खाना, खाने का मन कर रहा है। और मैंने उस वक्त नमक ऐड नहीं किया क्योंकि मैं नमक इसमें ज़्यादा नहीं, अलग अलग से नहीं डालती, क्योंकि नमक इसका जो मसाला होता है ना वो थोड़ा सा ही, मतलब उसमें नमक मुझे थोड़ा हमेशा क्यों पता नहीं ज़्यादा ही लगता है, तो मैं मैगी में अलग से नमक नहीं डालती हूँ। और ये आप देख सकते हैं ये मैगी मैंने इसमें हाफ, आधी मैगी मैंने इसमें डाल दी है। और आपको मैगी डालने के बाद अगर आपको लग रहा है कि इसमें अभी पानी थोड़ा कम है तो आप थोड़ा सा और डाल सकते हैं अपने अकॉर्डिंग, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा पानी और ऐड किया है। और अब इसको मैं बस फ्लेम हमें तेज़ी रखना है, स्लो फ्लेम की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हाई फ्लेम पर ही बहुत अच्छे से जल्दी से बन जाती है मैगी। तो हाई फ्लेम ही है अभी ये पूरा, मतलब मैंने स्लो तो बिल्कुल आई थिंक नहीं किया था, पूरा हाई फ्लेम पर ही बन रही है ये। तो ये देख सकते हैं आप, ये जल्दी जल्दी पानी भी सारा एब्जॉर्ब हो चुका है और ये मैगी भी काफ़ी मतलब पूरी गल चुकी है और मतलब ऑलमोस्ट रेडी होने वाली है। तो बस ये रेडी हो चुकी है। अब मैं इसे डिश आउट कर लूँगी। बट इसमें एक चीज़ की कमी रह गई यार, I am really sorry because मेरे पास हरा धनिया नहीं था, अदरवाइज़ इस बहुत ही मज़ा आ जाता इसका। अब आप देख सकते हैं वो मैगी मैंने निकाल ली। अब मैं ये सेकंड रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ और इसके लिए मैंने सेम वही पैन लिया है, उसे मुझे धोने की ज़रूरत नहीं है because मैं ऑलरेडी उसमें मैगी बना चुकी हूँ।
तो यहाँ पर मैंने पैन लिया है और उसमें मैंने डायरेक्टली पानी डाला है और कुछ नहीं डालना है आपको, डायरेक्ट पानी डालना है। उसमें थोड़ा सा मैंने देखिए आप ऑयल डाला है और थोड़ा सा मतलब एक चम्मच आप मान लीजिए, छोटा वाला जो टीस्पून होता है वो मैंने ऑयल इसमें ऐड किया है। ऑयल डालने से ये रहता है आपकी मैगी काफ़ी खुली खुली बनती है, बिल्कुल भी चिप चिप नहीं करती, काफ़ी खुली खुली बनती है। और इसके बाद में जो भी इंग्रेडिएंट्स थे ना वो मैंने सारे इंग्रेडिएंट्स एक साथ डाल दिए, जिसमें अनियन, टमाटर और हरी मिर्च, ये तीनों इसमें मैंने ऑलरेडी एक साथ डाल दिए। इसमें मैंने राई नहीं डाली है because राई को फ्राई होने में होती है तभी अच्छी लगती है वो, ऐसे हम ऊपर से डालेंगे तो वो कच्ची रहेगी, इसलिए मैंने इसमें राई वगैरह कुछ ऐड नहीं की है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बस ये मैंने पानी के अंदर ही सारी चीज़ डाल दी है और जैसे ही पानी बॉयल हो जाएगा देन उसके बाद में अब हम इसमें पाउच ये जो है ये पाउच सारा डाल देंगे। तो ये दो जो पाउच थे ये दोनों पाउच मैंने इसमें डाल दिए इस रेसिपी के लिए। और अलग से इसमें मैंने कोई भी स्पाइसेस नहीं डाले हैं because मैं चाहती थी ये वाली मैगी वो मैंने ऑलरेडी मेरे लिए बनाई थी थोड़ी स्पाइसी, और ये बच्चों के लिए बना रही थी, तो मैंने कहा इसमें मैं कुछ नहीं डालती। ये वाली रेसिपी आप देख रहे हैं जो रेसिपी वो बिल्कुल बच्चों के लिए है, तो मैंने इसमें अलग से कुछ भी ऐड नहीं किया है। और तो बस इसमें जो पाउच थे वही मैंने डाले हैं और ये भी काफ़ी टेस्टी बनती है। आप ये मत सोचिए कि मैंने पानी के अंदर अनियन वगैरह डाले हैं तो क्या ये फ्राई होंगे, गलेंगे या नहीं। ये बहुत ही अच्छे से गल जाते हैं और ये बहुत टेस्टी लगती है। आप इसे ज़रूर ट्राई करना अगर आपने नहीं बनाई है इस टाइप की तो। और साथ ही साथ अब आप देखते देखते इसमें मैंने सारी मैगी डाल दी है और अब बस क्या करना है, हमें कुछ नहीं करना है, बस इसको अब हमें छोड़ देना है। जैसे ही मैगी पूरी गल जाएगी, पानी एब्जॉर्ब हो जाएगा तो हमारी मैगी रेडी है। तो बस आप देखिए इसमें बहुत कम टाइम लगता है। एक्चुअली ये वाली बहुत इजी है, अगर आपके पास बिल्कुल टाइम नहीं है ना तो आप ये वाली मैगी बनाइए और ये बनती भी टेस्टी है। तो आप देख सकते हैं बस ये जल्दी जल्दी पानी इसमें से एब्जॉर्ब सारा हो जाएगा, देन ये मैगी है ये रेडी है। तो आप देखिए इसमें से पूरा पानी हो चुका है, बस कंप्लीट ये बन गई है। और इसका कलर आप देख सकते हैं काफ़ी लाइट आया है बिकॉज़ मैंने ऊपर से कोई भी इसमें हल्दी और मिर्ची नहीं डाली, तो बहुत ही लाइट कलर है इसका। और ये रेडी हो गई है, तो इसे भी अब हम डिश आउट कर लेंगे। मतलब मैंने आपको बच्चों वाली मैगी बता दी और बड़ों के लिए <laughs> दोनों के लिए बनानी बता दी है, दोनों ही रेसिपी आपके साथ शेयर की है, तो आप दोनों से ट्राई करिए और दोनों का टेस्ट बिल्कुल अलग है, ये सबसे अच्छी बात है। तो देखिए मैंने डिश आउट कर ली और आप दोनों का कलर देख सकते हैं ये एक आपको काफ़ी लाइट दिख रही है, जो कि जिसमें मैंने ऊपर से कोई स्पाइसेस नहीं डाले और जो कि बच्चों के लिए सबसे बेस्ट है और ये भी बड़ी टेस्टी लगती है। बस इसमें एक चीज़ की कमी है, हरा धनिया की जो पत्ती होती है वो। अगर आपके पास वो है तो आप ज़रूर वो ऊपर से गार्निश करना, काफ़ी देखने में भी काफ़ी अच्छी लगेगी और खाने में भी आपको मज़ा आ जाएगा। एक्चुअली मेरे पास उस वक्त ही नहीं तो इसलिए मैं नहीं डाल पाई। तो आपको कैसी लगी ये दोनों रेसिपी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा और पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और सभी के साथ शेयर करना। और इसी तरह अच्छी अच्छी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, पास में जो घंटी है उसे भी क्लिक कर दीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care, bye.